Welcome back to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ वेज बिरयानी। तो इसमें ज़्यादा कुछ डिटेल में नहीं बना रही हूँ, पर झटपट से वेज बिरयानी बना रही हूँ ताकि कम समय में आप बना सकें। मैंने ले लिया यहाँ पर एक छोटा सा प्याज और कुछ शिमला मिर्च, पीले, हरा और लाल तीन कलर का ही लिया है। आपके पास अगर सिर्फ एक कलर है तो एक कलर ही ले लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें कोई टेस्ट में डिफरेंस नहीं आएगा। तो मैं सारी चीज़ों को छोटी छोटी बारीक बारीक में काट ले रही हूँ। तो कढ़ाई पर मैंने तेल बिठा दिया, मैंने वाइट ऑयल दिया है, उसमें एक मीडियम साइज़ का छोटा सा प्याज मैंने डाला हुआ है। तो प्याज को हल्का सा कर लेते हैं ट्रांसपेरेंट। तो प्याज जैसे ही ट्रांसपेरेंट हो जाता है उसमें डाल देंगे कुछ वेजिटेबल्स। तो देखिए प्याज यहाँ पर हम लोग का हल्का गुलाबी हो चुका है, तभी इसमें डाल देते हैं जो वेजिटेबल्स हमने काट के रखे हैं, कैप्सिकम अलग-अलग तरह का। आप चाहे तो इसमें कैरेट मतलब गाजर भी दे सकते हैं, पोटैटो भी स्लाइस करके दे सकते हैं। तो मैंने वो नहीं दिया, मैंने सिर्फ कैप्सिकम ही लिया है। तो सारे कैप्सिकम मैं हल्का हल्का सा फ्राई कर लूँगी। अभी देते हैं स्वाद अनुसार नमक। नमक ज़्यादा मत दीजिएगा क्योंकि जब चावल डालेंगे तो उसका नमक हम लोग का अभी पता नहीं चलेगा, चावल डालने के बाद ही पता चलेगा। तो नमक देने के बाद उसको भी नमक के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। देखिए यहाँ पर स्टेज में इसमें हम टर्मरिक मतलब हल्दी नहीं देने वाले हैं, सिर्फ इसी को ऐसे प्लेन भून लेंगे हल्का सा। तो अभी देखिए ये भूनना हो चुका है, सारे सब्जियाँ गल चुके हैं। तो अभी डाल देते हैं राइस। तो ये राइस मैंने पहले से बॉईल करके रखा हुआ है, प्लेन बॉइल्ड राइस है, इसमें कोई तेल या तो खड़े मसाले से मैंने बॉईल नहीं किया है, सिंपल पानी में मैंने बॉईल करके इसको झाड़े में झाड़ के रखा हुआ है। तो वही राइस मैं दे दे रही हूँ। अभी ये राइस पूरे वेजिटेबल के साथ अच्छी तरह से मिला लेते हैं। देखिएगा राइस बड़े बड़े दाने हैं, इतना तेज़ी से ना मिलाए कि राइस टूट जाए। देखिए मैं हल्का एकदम हल्का हल्का उसे मिला रही हूँ पहले, क्योंकि राइस भी गर्म है, वेजिटेबल्स भी मेरे गर्म है। अभी इसमें डालेंगे कुछ मसाले। मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है चिकन बिरयानी मसाला। मैंने यह मदर्स रेसिपी वाला जो चिकन बिरयानी मसाला आता है, मैंने वही मसाला का यूज़ किया है। तो मैंने जैसे पैकेट देखा है उसके अंदर ये पैकेट होता है, तो उसमें से मैंने अंदाज़न टू टीस्पून निकाला है, वो भी छोटा टीस्पून। अगर सही से नापे तो आपको डेढ़ टीस्पून दिखाई देगा, टू टीस्पून फुल भी नहीं लगेगा। ये डिपेंड करता है आपने कितना राइस लिया हुआ है, उसके हिसाब से आप मसाला ऐड कीजिएगा। तो ये मसाला भी मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दे रही हूँ। अभी डालते हैं इसमें food colour. Food colour optional है, आप चाहे तो दे सकते हैं, आप चाहे तो ना भी दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर फूड कलर ऐड कर दिया, मैंने डायरेक्टली डाला है, कोई पानी वानी नहीं डाला है क्योंकि मैं बहुत थोड़ा ही डालने वाली हूँ। उसके साथ ही डालते हैं बिरयानी कुकमी का बिरयानी मसाला, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं।
अब ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अभी इसमें डालते हैं थोड़ा सा हल्दी और बहुत ही थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। हल्दी बस देने के लिए देना होता है क्योंकि हम लोग के खाने में हल्दी देना मस्ट होता है। तो थोड़ा बहुत चुटकी भर हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर और इसी में अभी दे देंगे थोड़ा सा रोज़ वाटर। अब देखिएगा यहाँ पर राइस का क्वांटिटी कम है तो हिसाब से दीजिएगा, ज़्यादा ना दीजिएगा क्योंकि बहुत स्मेल आने लगेगा। उसके साथ ही साथ देते हैं थोड़ा सा क्योरा वाटर। अगर आप चाहें तो हम बोल सकते हैं यहाँ पर तीन चार बूंदे ही दीजिए, ज़्यादा ना दीजिएगा। तो अभी ये सारे चीज़ों को डालने के बाद हम इसको यहाँ पर थोड़ा सा दूध देते हैं, क्योंकि सारे सूखे मसाले हैं, थोड़ा दूध देंगे तो मिल भी जाएगा और दूध देने से ना बिरयानी का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। तभी सारे चीज़ों को अच्छी तरह से कर देंगे मिक्स, बहुत ज़्यादा आपको मिक्स नहीं करना है, हल्का हल्का कर लीजिए, बाकी वो आराम से दम पे अपने आप ही हो जाएगा। तो मैंने सारे चीज़ों को हल्का हल्का ही मिक्स कर दिया ऊपर से। अभी यहाँ पर डाल देते हैं घी। घी मैंने टू टीस्पून डाला है। घी डालने के बाद सारी चीज़ों को अच्छी तरह से कर देंगे मिक्स। और इस स्टेज पे अगर आप चाहें तो इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए दम पे रख सकते हैं। तो तैयार हो गया बहुत जल्दी, बहुत कम ही टाइम में, ज़्यादा नहीं, पंद्रह से बीस मिनट का टाइम लगता है। अगर आप सारे चीज़ें रेडी हो तो सिर्फ कुकिंग टाइम ट्वेंटी मिनट्स लगता है। तो आज का रेसिपी आज हम कर देते हैं सर्व, मतलब टिफ़िन में पैक कर देते हैं। तो आज का रेसिपी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा करके शेयर कीजिएगा और नए friends please like and subscribe कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी बनाऊँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नया एक व्लॉग पे। और हाँ, नमक और आ, लाल मिर्च टेस्ट करके ही दीजिएगा, ज़्यादा ना दीजिएगा क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा तीखा होगा तो बच्चे नहीं खा पाएंगे। और नमक अंदाज़ा नहीं मिक्स कर लीजिएगा, राइस डालने के बाद ही नमक अंदाज़न फुल नमक दीजिएगा, उसके आगे ना दीजिएगा, ठीक है ना। तो बच्ची का टिफ़िन मेरा हो गया पैक। चलिए इसको फटफट कर देते हैं पै-, पैकिंग, आ, क्योंकि आ, कारपूल वाले आ चुके हैं बच्चे को लेने के लिए। हम बहुत जल्दी जल्दी कर रहे हैं। चलिए इसे बंद करते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं दूसरे एक व्लॉग में। Till then bye bye and take care.